हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे और सब लोग अपनी अपनी एग्जाम्स की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे, है ना बच्चों? देखो, वैसे तो टॉपिक का नाम लिखा ही है ऊपर कि आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, सिग्निफिकेंट फिगर। और ये वैसे भी ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नाइन टू ट्वेल्व तक के लिए, प्लस में हायर स्टडीज़ के लिए, प्लस में आप कहीं भी लैब वैब में काम कर रहे हो, किसी भी रिसर्च सेंटर में काम कर रहे हो, कहीं पे भी तो सिग्निफिकेंट डिजिट का अपनी एक अलग इंपॉर्टेंस है, ठीक है। सिग्निफिकेंट हो गया, और ऐसे ही एक और टॉपिक होता है राउंडिंग ऑफ का, तो इन सब का अपना एक अलग ही स्टैंडर्ड है जो मतलब हर जगह साइंटिफिक रिसर्च सेंटर्स वगैरह हो गए, कहीं भी आप इसका यूज होता रहता है। फॉर एग्जांपल, एक पतले से तार की डायामीटर को मेज़र करने को आपको दे दिया जाए तो वहाँ पे भी आप चीज़ें निकालोगे तो कहीं ना कहीं डेसिमल्स में चीज़ें चली जाती हैं। तो कितना हमारा करेक्ट है, कितना हमारा कौन सा डाउटफुल डिजिट है, कौन हमारा परफेक्टली मेजर्ड है जिस पे हमारा कॉन्फिडेंस है, तो कुछ अलग अलग वैल्यूज़ होते हैं, उन्हीं सबसे रिलेटेड ये हमारा टॉपिक है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, ये तो हम लोग पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे। सभी बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग नाइन टू ट्वेल्व तक में हो, एग्जामिनेशन एनुअल आने वाले हैं, अगर उस कोई भी डाउट है, किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आपके पास डाउट है फिजिक्स से या मैथमेटिक्स से, तो आप क्या करो, कमेंट बॉक्स में अपना वो टॉपिक बता दो, या कोई डेरिवेशन आपको नहीं समझ में आ रहा है, कोई न्यूमेरिकल आपको नहीं समझ में आ रहा है, तो उस न्यूमेरिकल को और उस टॉपिक को कमेंट बॉक्स में बताओ। कोशिश करूँगा कि आपकी हर समस्या का समाधान मैं अपने चैनल के थ्रू कर पाऊँ आप लोगों की, ठीक है। या कोई भी और, जैसे कि छोटे से बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं कि बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि हाँ हम पढ़ाई कैसे करें, पढ़ाई कैसे नहीं करें। तो देखो बेटा, सबसे ज़रूरी चीज़ ये होता है ना कि अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो आप कर सकते हो, अगर आप खुद से हार जाओगे ना तो फिर पॉसिबल नहीं होता है। तो सब लोग थोड़ा धैर्य बनाए बनाए रखो, और एग्ज़ाम्स जैसे जैसे नज़दीक आते हैं बच्चे थोड़ा सा ज़्यादा होते हैं, तो खैर मोटिवेशन के लिए भी मैं कई सारी वीडियोस बना के आप लोगों को अपडेट करता रहूँगा, ठीक है। तब तक चलो अब सीख लेते हैं ये चीज़ कि सिग्निफिकेंट फिगर्स हमारा क्या होता है। देखो बेटा, सिग्निफिकेंट फिगर्स क्या होता है, जैसे नॉर्मली हम आप लोगों को कहें कि ये जो हमारा मार्कर है इसकी लेंथ मेज़र करो। अब बहुत सारे बच्चे होते हैं अपना मेज़र करेंगे, जैसे मान लो कि एक बच्चे ने मेज़र की, कोई ए था, ए ना ले लो यार, ए नाम अच्छा नहीं लग रहा है, चलो चिंटू था, ये ज़्यादा अच्छा नाम है, चलो चिंटू था एक, और चिंटू ने मार्कर का लेंथ मेज़र किया। इस मार्कर का, क्लास का जो चिंटू सबसे शैतान बच्चा जो पीछे बैठता था, उसने मेज़र किया इस मार्कर की लेंथ और बोला कि sir it's 14.3 centimetre, sir it's 14.3 centimetre. हमने पूछा भाई सच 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 बता रहे हो, एग्जैक्टली इतना ही आएगा? तो बोला सर देखिए 14 तो ठीक है, लेकिन ये जो थ्री वाला है ना, ये थोड़ा सा डाउटफुल है, ये पॉइंट थ्री भी हो सकता है, पॉइंट फोर भी हो सकता है, पॉइंट टू भी हो सकता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसे 14 सेंटीमीटर तक में तो एग्जैक्टली वो कॉन्फिडेंस लेवल उसकी एकदम हाई पे थी, पीक पे था, लेकिन ये जो पॉइंट के बाद जो थ्री सेंटीमीटर ये मेजर किया पॉइंट थ्री वाला नहीं पॉइंट थ्री, इसमें उनका कॉन्फिडेंस कहीं लो है, यानी कि ये अनसर्टेन डिजिट है, यानी कि यहाँ पे पॉइंट टू भी पॉसिबल है, पॉइंट फोर भी पॉसिबल है, और जो पॉइंट थ्री है वो भी पॉसिबल है। तो ये तीन होते हैं, ये एक सिंगल अनसर्टेन डिजिट है और ये दो कॉन्फिडेंस डिजिट हैं उसके मेजरमेंट में, इस मार्कर के लेंथ के मेजर्ड वैल्यूज में 14 सेंटीमीटर तो एग्जैक्टली कॉन्फिडेंस के साथ उसने बोल दिया, और ये वाली अनसर्टेन वैल्यू है। तो ये तीनों के तीनों हमारे मिलके, यानी one four and three, all these are significant digit, यानी there are three significant digit. तो सिग्निफिकेंट डिजिट की डिफिनेशन भी कुछ ऐसी ही होती है कि देखो, significant figures are normally those digits in a measured quantity, कि अगर किसी मेजर्ड क्वांटिटी के वो, वो सारे digit about which we have confidence, जिसके बारे में हमारा कॉन्फिडेंस लेवल हाई होता है। दूसरा plus one additional uncertain digit, जिसमें एक एडिशनल अनसर्टेन डिजिट भी हो, तो वो सब मिला के, यानी जो कॉन्फिडेंस वाले डिजिट थे वो भी प्लस में वन अनसर्टेन डिजिट, सब मिला के हमारे जो भी डिजिट हमारे बन जाएंगे that is called significant digit और सिग्निफिकेंट फिगर्स। ठीक है, यानी ये पूरा जो है ये सिग्निफिकेंट फिगर है, और इन इस सिग्निफिकेंट फिगर में one two three, three significant digit है। बात समझ में आ गई कि? तो देखो अब हम आते हैं कि rules for determining the number of significant figure, कि कैसे हम नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर हम लोग फाइंड आउट करेंगे। तो देखो बेटा कुछ रूल्स होते हैं हमारे यहाँ पे, जैसे लिखा all non zero digit are significant. तो एग्जाम्पल के तौर पे कि अगर जैसे नॉन जीरो डिजिट हमारा लिखा 18.6, तो ये हमारा पूरा का पूरा 18.6 में तीन डिजिट है, one two and three, all this digit are significant. कोई भी ऐसे ले लो कि वन थ्री फोर फाइव, तो ये वन थ्री फाइव यानी देयर आर फोर, और ये चारों नॉन जीरो डिजिट्स हैं, तो ये फोर यहाँ पे सिग्निफिकेंट हमारा डिजिट हो जाएगा, there are four significant digit. Clear है। अब दूसरा पॉइंट हमारा है all zero between two non zero digit. समझो कि जो भी जीरो है between two non zero digit, कि कोई दो नॉन जीरो डिजिट है, कि मान लो यहाँ पे वन है और यहाँ पे टू है, और इसके बीच में कितने भी आपके जीरो आ जाएंगे, तो ये सभी डिजिट सिग्निफिकेंट डिजिट में काउंट किए जाएंगे, ये सभी के सभी डिजिट सिग्निफिकेंट में काउंट किए जाएंगे। एग्जाम्पल लिख दिया मैंने कि 70.05, तो अब देखो one two three four, all these are significant digit. तीसरा कि all right side of non zero digit are not significant, कि अगर ये जीरो ये जीरो यहाँ ना लिख के राइट साइड में किसी डिजिट के लिख दिए गए हों, ठीक है, कि all right side of non zero digit, कि नॉन जीरो डिजिट के राइट साइड में हमारे ये दो जीरो लगे हैं, तो ये जीरो हमारे सिग्निफिकेंट में काउंट नहीं होते हैं, तो एक दो तीन होगा। लेकिन एक इसमें एक्सेप्शन भी है कि अगर ये मेज़र करके लाए हो आप किसी चीज़ का कैसे भी, जैसे एग्जांपल के तौर पे लिख लिया कि if zero came from measurement then they are significant. For example कि आप किसी स्टॉप वॉच से किसी चीज़ का एक या पेंडुलम का टाइम पीरियड दोलन का मेजर कर रहे हो, ऑसिलेशंस का मेजर कर रहे हो, 120 सेकेंड्स आपने किसी चीज़ का मेजर किया, तो 120 सेकेंड में भाई इस रूल के हिसाब से तो ये जीरो काउंट नहीं होना चाहिए, लेकिन जब आपने उस चीज़ को मेजर किया प्रॉपरली तो ये मेजर जीरो है, सो अब ये वाली जीरो आपकी सिग्निफिकेंट है। इज दैट क्लियर? तो ये वन टू जीरो यानी वन टू जीरो तीनों ही हमारे सिग्निफिकेंट में काउंट हो जाएंगे। अब बात करते हैं चौथा पॉइंट का कि अगर इसी में आप ध्यान से देखना कि अगर जैसे यहाँ पे हमने डेसिमल लगा दिया है, यहाँ पे हमने क्या लगा दिया, डेसिमल लगा दिया, तो डेसिमल लगा दिया तो ये देखा जाए तो ये दोनों नॉन जीरो डिजिट हैं और ये दोनों जीरो हैं और उसके बगल में डेसिमल लगा है। इस वाले केस में आप देखोगे डेसिमल कहीं नहीं है, इसलिए ये दोनों जीरो काउंटेबल नहीं थे, लेकिन यहाँ डेसिमल लग गया तो ये चारों अब हमारे काउंटेबल हो जाएंगे। So all these four digits are significant. अब उसी तरीके से यहाँ डेसिमल के राइट साइड में अगर डेसिमल के बाद जीरो आ जाता है then all the zeros are countable. तो ये 48.0 है तो ये जीरो हमारा सिग्निफिकेंट में काउंट होगा। लेकिन अगर ये डेसिमल हटा देते हैं अगर, तो केवल हमारे पास दो ही सिग्निफिकेंट डिजिट बचेगा, ये जीरो काउंट नहीं होगा। लेकिन जब डेसिमल आ जाएगा तो ये जीरो भी काउंट हो जाएगा। अगर आप एक जीरो और बढ़ा लो तो अब ये सिग्निफिकेंट डिजिट थ्री के बजाय कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ठीक है, जैसे एक जीरो यहाँ पे हमने बढ़ाया तो हमारा सिग्निफिकेंट डिजिट चेंज होकर फोर हो गया, क्योंकि वन टू थ्री और फोर डिजिट हो गए। ठीक है, अब सिमिलरली जैसे या ऐसे कुछ लिखा है कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन टू, तो अब देखो ये जो जीरो आए हैं ये, ये नॉन डिजिट के लेफ्ट साइड में है और ये किसी नॉन डिजिट से क्लोज भी नहीं है, यानी किसी नॉन डिजिट के बीच में आए नहीं, बल्कि किनारे सीधे लेफ्ट साइड में जीरो हैं, तो ये काउंटेबल नहीं होते हैं, ये काउंटेबल नहीं होते हैं। तो there are only one and two, two significant digit. Similarly जब जैसे लिखा है ज़ीरो पॉइंट थ्री टू, तो अब ये वाला जीरो भी आपका काउंट नहीं होगा, केवल ये दोनों डिजिट हमारे काउंट होंगे। So there are two significant digit. ठीक है, अब बच्चे अगर आप लोगों के पास कोई सवाल होता है किसी भी तरीके का इससे रिलेटेड, या कोई वैल्यूज़ हैं या कोई दिक्कत आ रही है, तो आप कमेंट बॉक्स में अपने सवाल या जो आपके डाउट्स हैं वो ज़रूर पूछें। ठीक है, या।